गुजरात में चुनाव प्रचार के शोर के बीच बीजेपी ने मैनिफेस्टो अपना जारी कर दिया है। मैनिफेस्टो के मुताबिक बीजेपी ने पांच सालों में गुजरात के युवाओं को बीस लाख रोजगार देने का वादा किया है। कांग्रेस ने अपने घोषणा पत्र में दस लाख रोजगार देने का वादा किया था। उस हिसाब से बीजेपी का कहना है कि हम कांग्रेस से दो गुना रोजगार देंगे। इसके अलावा मैनिफेस्टो में क्या है खास और क्या है इसकी बड़ी बातें, ये सब हम आपको इस रिपोर्ट में बताएंगे। नमस्कार, आप देख रहे हैं News Tak, मैं हूं निधि तनेजा। बीजेपी अध्यक्ष JP Nadda, सीएम भूपेंद्र पटेल, प्रदेश अध्यक्ष सीआर पाटिल की मौजूदगी में घोषणा पत्र जारी किया गया। सीआर पाटिल ने कहा कि इस संकल्प पत्र को बनाने के लिए गुजरात के एक करोड़ से ज्यादा लोगों ने अपनी राय दी है। घोषणा पत्र में बीजेपी की तरफ से किए गए बड़े वादों में युवाओं को रोजगार के अलावा अगले पांच सालों में महिलाओं के लिए एक लाख से ज्यादा सरकारी नौकरियां निकालने का वादा भी शामिल है। लड़कियों के लिए जो वादा किया गया उसके मुताबिक केजी से पीजी तक की सभी छात्राओं को मुफ्त और गुणवत्तापूर्ण शिक्षा देंगे। इसके अलावा दक्षिण गुजरात और सौराष्ट्र में दो सी फूड पार्क स्थापित किए जाएंगे। भारत का पहला ब्लू इकोनॉमी इंडस्ट्रियल कॉरिडोर बनाने और मछली पकड़ने से संबंधित बुनियादी ढांचे को मजबूत करने का वादा भी बीजेपी के मैनिफेस्टो में शामिल है। प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत सालाना सीमा को पांच लाख रुपए से बढ़ाकर दस लाख रुपए प्रति परिवार किया जाएगा। मुफ्त इलाज सुनिश्चित किया जाएगा। अगले पांच साल में दस हजार करोड़ रुपए के बजट के साथ बीस हजार सरकारी स्कूलों की तस्वीर बदलने का वादा भी किया गया है। एक हजार करोड़ के बजट के साथ केशवराम काशीराम शास्त्री उच्च शिक्षा परिवर्तन निधि शुरू की जाएगी ताकि नए सरकारी कॉलेजेस का निर्माण हो सके और मौजूदा कॉलेजेस और विश्वविद्यालयों का कायाकल्प हो सके। दो हज़ार छत्तीस में ओलंपिक खेलों की मेजबानी करने के मकसद से गुजरात ओलंपिक मिशन शुरू किया जाएगा। विश्व स्तरीय खेल का बुनियादी ढांचा भी तैयार किया जाएगा। मैनिफेस्टो के मुताबिक सुनिश्चित किया जाएगा कि गुजरात में हर नागरिक के पास पक्का घर हो। एक परिवार कार्ड योजना शुरू करेंगे जिससे हर परिवार को राज्य सरकार द्वारा संचालित सभी कल्याणकारी योजनाओं का लाभ मिल सकेगा। साल में चार बार एक लीटर खाने का तेल और एक किलो सब्सिडी वाला चना हर महीने रियायती दरों पर उपलब्ध कराया जाएगा और राज्य में महिला वरिष्ठ नागरिकों को मुफ्त बस यात्रा का वादा भी इस मैनिफेस्टो में शामिल है। इसके अलावा बीजेपी ने आदिवासी समुदाय पर खास फोकस किया हुआ है। मैनिफेस्टो के मुताबिक सभी छप्पन जनजाति उप योजना तालुका में राशन की मोबाइल डिलीवरी शुरू की जाएगी। आदिवासियों के सामाजिक आर्थिक विकास के लिए वन बंधु कल्याण योजना टू पॉइंट ओ के तहत एक लाख करोड़ रुपए खर्च किया जाएगा। आठ मेडिकल कॉलेज और दस नर्सिंग पैरामेडिकल कॉलेज स्थापित करके आदिवासी क्षेत्रों में अत्याधुनिक स्वास्थ्य सुविधाएं सुनिश्चित की जाएंगी। आदिवासी युवाओं के लिए रोजगार के अवसर पैदा करने के लिए आदिवासी बेल्ट में आठ जी I D C स्थापित करने का वादा भी इसमें शामिल है। इसके अलावा बीजेपी अध्यक्ष JP Nadda ने गुजरात समान नागरिक संहिता लागू करने का वादा भी किया है।
जो हमारी समिति बनी है गुजरात में यूनिफॉर्म सिविल कोड का, उस समिति का रिकमेंडेशन अक्षरशः हम लागू करेंगे, उसको हम पूरा करेंगे। एक ये जो प्रदेश में, देश में रेडिकल विचारधारा को बढ़ा रहे हैं, उनके खिलाफ एंटी रेडिकलिज्म सेल बनाया जाएगा।
देखा जाए तो बीजेपी ने इस मैनिफेस्टो में कई लोक लुभावन वादे किए हैं। देखना होगा कि इसका वोटरों पर क्या असर पड़ता है। गुजरात की एक सौ बयासी सीटों पर दो चरणों में मतदान होगा। पहले चरण में नवासी सीटों पर एक दिसंबर को वोट पड़ेंगे, वहीं दूसरे चरण में तिरानवे सीटों पर पांच दिसंबर को मतदान होगा, जबकि पंद्रहवीं विधानसभा के लिए परिणाम जो है वो आठ दिसंबर को जारी किए जाएंगे। आपका इस पर क्या है कहना, कमेंट्स में लिखकर आप जरूर बताइएगा और देखते रहिए News Tak.